हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Quicker Study में। मैं कमल बिष्ट। इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों आपके यहाँ पर कराऊंगा प्रकाश का परावर्तन और अपवर्तन का दोस्तों पार्ट नंबर टू। इसके पहले दोस्तों पार्ट नंबर वन में आपको बहुत सारी चीज़ें करा चुके हैं इसके बारे में। अब दोस्तों हम यहाँ पर बात करेंगे गोलीय दर्पण के द्वारा जो प्रतिबिंब बनते हैं दोस्तों उनके बारे में। तो यहाँ पर देखिए, शुरू करने के पहले थोड़ी सी एक दरख्वास्त करना चाहेंगे दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा दोस्तों हमारे वीडियो को प्रथम पाने के लिए, क्योंकि आपको रोज़ ही मिलते हैं नई नई वीडियो एग्जाम के आधार पर और नए नए टॉपिक दोस्तों आर्मी के आधार पर। तो आइए शुरू करते हैं। इतना से आप देखिएगा वीडियो को दोस्तों शुरू से लेकर आखिरी तक, और एक आप कॉपी और पेन ज़रूर निकाल लेंगे क्योंकि आपको बहुत सारे पॉइंट मिलेंगे दोस्तों जिनको आपको नोट करना पड़ेगा। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों आपका गोलीय दर्पण और प्रतिबिंब आपका दिखता है। तो देखिए आपको सब चीज़ें क्लियर होनी चाहिए दोस्तों, जब भी आप पढ़ते हैं तो आपको हर एक शब्द का अर्थ पता होना चाहिए, उसकी परिभाषा मालूम होनी चाहिए। तो यहाँ पर देखिए आपका पहले आता है गोलीय दर्पण, उसके बाद प्रतिबिंब। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों पहले हम दर्पण की बात करते हैं, दर्पण क्या होता है, फिर आपको गोलीय दर्पण के बारे में बताएंगे, उसके बाद दोस्तों इनके नियमों को पढ़ेंगे। दोस्तों यहाँ पर देखिए दर्पण में क्या होता है। मान लीजिए आपने अभी देखा एक पारदर्शी वस्तु को लिया दोस्तों, मान लीजिए कोई कांच है। अब आपने एक तरफ इसको पॉलिश कर दिया, पॉलिश करने के बाद क्या बन गया, ये अपारदर्शी बन गया। अब यहाँ पर देखिए यदि आप प्रकाश को डालेंगे तो ये क्या होगा दोस्तों, परावर्तित होगा। अभी आपने देखा था परावर्तन के नियमों में ये दोस्तों आपका टकराएगा तो ये आपका परावर्तित होगा। तो परावर्तन के बाद दोस्तों ये जो है एक क्या बनाएगा, किसी भी वस्तु की एक इमेज बनाएगा, एक प्रतिबिंब को बनाएगा। तो यही आपका क्या कहलाएगा दोस्तों, ये आपका एक दर्पण कहलाएगा। अब इस दर्पण में क्या होता है दोस्तों, अलग अलग प्रकार के दर्पण होते हैं। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं गोलीय दर्पण की। गोलीय दर्पण मतलब जो आपका एक गोलाकार शेप में होता है। ये आपका एक गोलीय दर्पण को आपको समझने के लिए सबसे बेहतर यहाँ पर फिगर है। देखिए आप एक गोला बना देंगे, यहाँ पर आपने बनाया, इसका दोस्तों आपका सेंटर आपका सी मान लिए मान लीजिए आप, तो यहाँ पर आपका सी एक सेंटर है, तो इससे आपने एक गोला बनाया। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों आर आप त्रिज्या मान लीजिए इसकी, ये आपकी त्रिज्या है, तो आर त्रिज्या का आपने एक गोला खींच दिया। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों गोला कहाँ पर है आपका, ये आपका एक्स डैश और एक्स पर है, अर्थात ये आपका एक्स एक्सिस पर है एक गोला। अब यहाँ पर देखिए यदि आप इस गोले को दोस्तों यहाँ पर काट दें, यहाँ पर काट दें या फिर आप यहाँ पर काट दें, तो आप देखते हैं दोस्तों आपके छोटे छोटे क्या बन गए, वृत्तखंड बन गए दोस्तों। यहाँ पर आपका छोटा टुकड़ा बना, एक पीस आपका यहाँ पर बन गया। तो यदि दोस्तों आप यहाँ पर देखिए अन्य वस्तुओं को, चीज़ों को मिटा दें और केवल आप इतने भाग को रखें तो आपका क्या बनता है देखिए, तो आपका देखिए क्या बचता है दोस्तों, आपका केवल यहाँ पर ये भाग बचता है। अब आप देखिए यदि आप यहाँ पर पॉलिश कर दें पीछे को, तो यहाँ पर देखिए दोस्तों आपका क्या बन गया, एक इस शेप का एक क्या बन गया दोस्तों, दर्पण बन गया। अब यहाँ पर आप किरण डालेंगे तो ये आपका दोस्तों बिल्कुल दर्पण का कार्य करेगा। तो यहाँ पर देखिए एक दर्पण आपका यहाँ पर बना दोस्तों, बिल्कुल वैसे ही आपने देखा कि इस तरह का बना था। और यदि आप पॉलिश यहाँ पर कर दें पीछे की ओर, हमेशा आपको ध्यान देना है दोस्तों, आप बाईं ओर वस्तु को रखेंगे, अर्थात दर्पण के बाईं ओर आप वस्तु को रखेंगे। तो पॉलिश कहाँ करेंगे आप, बाईं ओर दाईं ओर करेंगे दोस्तों, बाईं ओर आपका वस्तु होगी, दाईं ओर आप पॉलिश करेंगे। एक दर्पण आपका यहाँ पर बन गया। जब आपकी किरणें पड़ेंगी यहाँ पर तो ये टकरा के दोस्तों वापस आएंगी, परावर्तित होंगी, तो ये भी दोस्तों एक दर्पण का कार्य करेगा। अब आपने यहाँ पर देखा दोस्तों, ये आपका पहला वाला जो है ये आपका दोस्तों उत्तल दर्पण कहलाता है। उत्तल दर्पण की क्या पहचान है, इसके जो आपके बाहरी कोने हैं दोस्तों वो बाहर की ओर मुड़े रहते हैं, बाहर की ओर मुड़े रहेंगे एक उत्तल दर्पण में। अर्थात एक जो आपका कॉन्वेक्स मिरर जो होता है दोस्तों उसमें क्या होगा, बाहर की ओर मुड़े रहेंगे। और अवतल दर्पण में क्या होता है, दूसरा वाला आपका अवतल दर्पण दिखाई देता है। इसमें दोस्तों यहाँ पर देखिए आपके जो कोने होंगे वो आपके अंदर की ओर होंगे, अर्थात ये आपके यहाँ पर अंदर की ओर झुके हुए होंगे। तो ये दोस्तों आपके अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण की परिभाषा भी हो गई और दर्पण आपका समझ में भी आ गया। और यहाँ पर देखिए आपने सी को देखा, अभी आपने सी को देखा दोस्तों, जो आपका वक्रता केंद्र कहलाता है, एक सेंट्रल पॉइंट कहलाता है दोस्तों। ये आपने देखा पहले वाले के लिए, यदि आप उत्तल के लिए देखें दोस्तों, एक ही गोले में आपको बता रहे हैं हम, एक ही सर्कल के माध्यम से, यदि आप उत्तल के लिए देखें तो आपका सी जो है पीछे है, अर्थात ये आपका दर्पण के पीछे की ओर है। और यदि आप दोस्तों अवतल के लिए देखें तो ये आपका दर्पण के सामने की ओर है। तो इसी के आधार पर आपके सारे चिन्हों पर भी इसका बहुत बड़ा प्रभाव पड़ेगा। अभी आप देखेंगे इमेज भी इससे प्रभावित होगी दोस्तों। जो आपकी त्रिज्या है दोस्तों, गोले की त्रिज्या है, वही आपकी क्या है, वक्रता त्रिज्या कहलाती है और इसका सेंटर पॉइंट आपका दोस्तों वक्रता केंद्र कहलाता है। तो इतने पॉइंट आपको क्लियर हो गए होंगे। अब हम बात करते हैं इनके नियमों की। अब दोस्तों यहाँ पर आप समझेंगे, देखिए, क्योंकि जब तक आपकी चीज़ें कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा तब तक आपको बताने में कोई फ़ायदा नहीं होगा। अब यहाँ पर देखिए आप समझेंगे इनको, कम से कम दो परावर्तित किरणों से के प्रतिच्छेद से दोस्तों किसी भी बिंदु या फिर के बिंब के प्रतिबिंब की स्थिति ज्ञात की जा सकती है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए सबसे पहली बात क्या है, प्रतिबिंब बनने के लिए दो किरणें जो है आपस में प्रतिच्छेद करनी चाहिए। जहाँ भी करेंगी वहीं पर दोस्तों आपका क्या बनता है, प्रतिबिंब बनता है। तो आप कह सकते हैं कि समांतर जो आपकी लाइनें होंगी उनमें कभी भी प्रतिबिंब नहीं बनेगा। जब वो प्रतिच्छेद करेंगे तभी दोस्तों प्रतिबिंब बनेगा। और यही फायदा आपका गोलीय दर्पण का होता है। गोलीय दर्पण में क्या होता है दोस्तों, अलग अलग एंगलों पर किरणें पड़ती हैं तो वो दोस्तों अलग अलग एंगल से होते हुए जाती हैं और इसीलिए दोस्तों इनका कहीं ना कहीं ये आपकी आपस में मिल जाती हैं और मिलने के कारण वहाँ पर इमेज क्रिएट होती है, बनती है। अब यहाँ पर देखिए पर, पर, प्रतिबिंब के स्थान निर्धारण के लिए किन्हीं भी दो किरणों पर आप विचार कर सकते हैं। आपने कोई भी दो किरणें पकड़ ली दोस्तों, उनके आधार पर आप उसकी स्टडी कर सकते हैं, उसकी जानकारी ले सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए हम बात करते हैं गोलीय दर्पणों के द्वारा परावर्तन के लिए चिन्ह परिपाटी। अर्थात दोस्तों यहाँ पर देखिए जो आपके साइन कन्वेक्शन होता है दोस्तों स्फेरिकल मिरर के लिए, अर्थात अवतल और उत्तल दर्पण के लिए, तो ये क्या होता है दोस्तों, क्योंकि आपको देखिए चिन्हों का निर्धारण करना बहुत ज़रूरी होता है। यहाँ पर इसके लिए दोस्तों आपको पहले बता दिया गया हमने, यहाँ पर देखिए एक दर्पण आपको दिखाई देता है और ये आपका दोस्तों अवतल दर्पण यहाँ पर आपका दिखाई देता है। यहाँ पर देखिए दोस्तों आप सभी चीज़ों को आप समझ लेंगे पहले, आप जितने भी आप सिंबल देख रहे हैं और इनके चिन्ह देख रहे हैं इनको आप समझेंगे, आप कैसे इनको लेंगे। अब देखिए दोस्तों पहली बात यहाँ पर है आपका पी दिखाई दे रहा है। ये पी क्या है दोस्तों, ये तो आपने आप समझ गए, ये आपका मुख्य अक्ष, अक्ष कहलाएगा, जो आपका एक्स और एक्स डैश और आपका एक्स है, तो ये आपका मुख्य मुख्य अक्ष हो गया। और एक आपका दोस्तों एम एन यहाँ पर क्या दिखाई देता है, ये आपका एन है, ये आपका ऊपर एम है। इसे आप एम एन को आप द्वारक कहते हैं। द्वारक मतलब जो आपका दरवाजे की तरह एक है, इससे दोस्तों आपकी किरणें आ रही हैं। तो ये आपका द्वारक हो गया। अब इसके बाद दोस्तों आपका आता है पी। पी आपका होता है दोस्तों दर्पण के लिए ध्रुव कहलाता है। ये आपका दोस्तों मूल बिंदु होता है। इसी के आधार पर दोस्तों यहाँ पर देखिए, इससे आपकी दाईं ओर के जो आपका भाग है ये आपका धनात्मक भाग कहलाता है और पी के जो बाईं ओर का भाग है वो आपका ऋणात्मक भाग कहलाता है। इसके बाद आपका देखता है दोस्तों सी। सी को तो आपको बताया बताया गया है पहले से कि सी क्या है दोस्तों, ये आपका वक्रता केंद्र होता है जो आपने अभी देखा। और यदि आप इसकी माप करेंगे तो ये आपका यहाँ पर कितना होगा, आर के बराबर होगा, जो आपकी वक्रता त्रिज्या कहलाती है दोस्तों। तो ये आपको क्लियर हो गया। इसके बाद यहाँ पर देखिए दोस्तों, यदि आप वस्तु को रखेंगे तो वस्तु को आप हमेशा ही दर्पण के सामने वाले भाग में रखेंगे, अर्थात बाईं ओर आप रखेंगे। तो यहाँ पर आपने वस्तु एच को रखा मान लीजिए, तो ये आपका दोस्तों यहाँ पर एच यहाँ पर हाइट हो गई। आपने वस्तु को आप हमेशा दोस्तों सीधी रखेंगे, आप हमेशा ही एच को क्या रखेंगे लेंगे दोस्तों, पॉजिटिव लेंगे। पॉजिटिव का मतलब आपका सुलटी वस्तु आप रखेंगे। और जो आपकी इमेज बनेगी दोस्तों वो आपकी एच डैश आपकी बनेगी। ये हो सकती है दोस्तों आपकी नीचे भी बन सकती है या फिर आपकी ऊपर भी बन सकती है। अवतल के लिए दोस्तों आपका नीचे बनती है, अर्थात माइनस बनती है, वास्तविक और उल्टा बनता है। तो ये आपका एच डैश यहाँ पर आपका क्या है, उल्टा है। तो उल्टे के लिए आप दोस्तों यहाँ पर देखिए जित-, जितना भी आपका इमेज है नीचे बनेंगी दोस्तों मुख्य अक्ष के, वो आपकी सारी की सारी ऋणात्मक होंगी और ऊपर बनने वाली जो होंगी वो आपकी दोस्तों धनात्मक होंगी। अब यहाँ पर देखिए इसके बाद आता है दोस्तों जो आपने वस्तु रखी है, वस्तु के बीच की दूरी मुख्य अक्ष से लेके आपकी वस्तु की दूरी यू कहलाती है। तो ये अवतल के लिए दोस्तों हमेशा ही, या फिर आप उत्तल के लिए देखें, दोनों के लिए दोस्तों ये क्या होगी, ऋणात्मक होगी। क्यों होगी दोस्तों? क्योंकि वस्तु को हमेशा ही आप कहाँ रखेंगे, बाईं ओर रखेंगे, क्योंकि आपको सामने रखना पड़ता है दर्पण के, तभी आपकी इमेज बनती है। तो यू आपकी ऑलवेज क्या होगी, नेगेटिव होगी। और यहाँ पर देखिए दोस्तों जो आपका वी दिखाई देता है नीचे, वी क्या है दोस्तों, ये आपका प्रतिबिंब और मुख्य अक्ष के बीच की दूरी वी आपकी कहलाती है। और ये दोस्तों आपके यहाँ पर देखिए अवतल के लिए यहाँ पर ऋणात्मक होगी, लेकिन उत्तल के लिए दोस्तों आपका ऋणात्मक और धनात्मक दोनों होंगी। आपको बताएंगे कैसे होंगी। अब यहाँ पर देखिए नीचे आप देख लें, आपको सारे के सारे बता दिए गए हैं। आप अवतल दर्पण के लिए देखिए पहले वस्तु की दूरी यू आपका दोस्तों ऋणात्मक होगी क्योंकि आपकी बाईं ओर रखी गई है, और बिंब की दूरी you we दोस्तों ये भी आपकी ऋणात्मक होगी, माइनस वी आपका होगा। और यहाँ पर देखिए फोकस दूरी जो आपकी है दोस्तों एफ जो है वो भी आपकी ऋणात्मक होगी क्योंकि आपने फोकस दूरी देखा। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों फोकस दूरी के बारे में आपको बाद में भी क्लियर कर देंगे, यहाँ पर आप फिलहाल इतना समझ लीजिए। एक आपका होता है दोस्तों सी और पी के बीच में एक मुख्य फोकस होता है दोस्तों, जिसे आप एफ कहते हैं, कैपिटल एफ से आप रिप्रेजेंट करते हैं। और इससे क्या होता है दोस्तों, इसका क्या गुण होता है देखिए, जब आप कोई भी किरण डालते हैं यहाँ से अवतल में तो ये आपका मुख्य अक्ष से होते हुए गुजरती है, तो ये आपका एफ कहलाता है। और एफ और दोस्तों मुख्य अक्ष पी के बीच की दूरी को आप स्मॉल एफ कहते हैं, जो आपकी फोकस दूरी कहलाती है, फोकल लेंथ कहलाती है। तो यही फोकस दूरी दोस्तों आपकी यहाँ पर एफ दिखाई देती है आपको। तो ये एफ क्या है यहाँ पर, यहाँ पर दोस्तों ऋणात्मक होगी एक अवतल के लिए। अब उत्तल दर्पण में क्या होता है दोस्तों, इन कॉन्वेक्स मिरर, इसमें दोस्तों यहाँ पर देखिए वस्तु की दूरी तो आपकी माइनस ही होगी, ऋणात्मक होगी दोस्तों, क्योंकि आपने बाईं ओर रखी है, और बिंब की दूरी जो आपकी होगी वो आपकी दोस्तों धनात्मक भी हो सकती है, ऋणात्मक भी। अब देखिए धनात्मक कब होगी दोस्तों, जब यहाँ पर देखिए प्रतिबिंब क्या बनेगा, आपका आभासी बनेगा दोस्तों और सीधा बनेगा। आभासी और सीधा बनने का मतलब आपका पीछे बनेगा दोस्तों, दर्पण के पीछे बनेगा, तो ये आपका दोस्तों धनात्मक बनेगा। यदि आपका दोस्तों यहाँ पर देखिए वास्तविक और उल्टा बना तो आपका यहाँ पर बनेगा, दाईं ओर बाईं ओर बनेगा, तो बाईं ओर बनेगा तो आपका दोस्तों ये क्या होगा, ऋणात्मक होगा। तो ये आप यहाँ पर ध्यान देंगे। और यहाँ पर देखिए दोस्तों फोकस दूरी तो हमेशा यहाँ पर आपकी धनात्मक होती है, क्योंकि आपका फोकस जो आपका यहाँ पर सी होगा दोस्तों उत्तल के लिए वो आपका इस तरफ होता है, तो यहाँ पर आपका एफ भी दोस्तों आपका फोकस कहाँ कुछ यहाँ पर होगा, तो एफ यहाँ पर धनात्मक होगी। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों एक आपका दर्पण का सूत्र निकलता है, दर्पण का फॉर्मूला बनता है दोस्तों। इसके अकॉर्डिंग क्या होता है देखिए, प्रतिबिंब की यहाँ पर दर्पण फॉर्मूला आप देखेंगे बहुत सारे न्यूमेरिकल में आपका काम आएगा। प्रतिबिंब की दूरी v का व्युत्क्रम और वस्तु की दूरी u का व्युत्क्रम का योग दोस्तों आपका फोकस दूरी f के व्युत्क्रम के बराबर होता है। व्युत्क्रम मतलब दोस्तों आपका इन्वर्स, आप जब उल्टा कर देंगे तो उनका योग जो है, है दोस्तों फोकस दूरी के व्युत्क्रम के के बराबर होगा, अर्थात one upon V plus one upon U equal to one upon F. अब यहाँ पर देखिए आप साइन का इस्तेमाल यहाँ पर आपको जो आपकी मैक्सिमम गलतियाँ होती हैं दोस्तों वो काहे में होती हैं, आपको चिन्हों का ज्ञान नहीं होता, वहाँ पर आप धन की जगह ऋण कर देते हैं। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है वी आपका दोस्तों अवतल के लिए आप देखेंगे तो आपका ऋणात्मक लेंगे और यू आपका ऑलवेज दोस्तों आपका ऋणात्मक होगा और एफ आपका अवतल के लिए ऋणात्मक होगा और उत्तल के लिए आपका धनात्मक होगा। वैसे आप प्रकृति को देख के दोस्तों इमेज की आप डिसाइड करेंगे कि आपका यू और वी क्या होंगे। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों बात करते हैं हम आवर्धन की। आवर्धन अर्थात Magnification की दोस्तों, जो आपका बार बार आता है इसके आधार पर भी क्वेश्चन। Magnification क्या होता है दोस्तों, किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब कितना गुना बड़ा या छोटा है वस्तु की तुलना में दोस्तों, तो वही आपका क्या कहलाता है, वो आपका दोस्तों प्रतिबिंब का आवर्धन कहलाता है। मान लीजिए आपने वस्तु की तुलना की आ, उसके प्रतिबिंब से, तो आप देखेंगे दोस्तों वहाँ पर आपका जो अनुपात देगा वही आपका आवर्धन कहलाता है। तो आवर्धन एक क्या है, अनुपात है जो आपका प्रतिबिंब की ऊंचाई और वस्तु की ऊंचाई के बीच में होता है। तो इसको आप रिप्रेजेंट करते हैं दोस्तों स्मॉल एम से, और इसको आप लिखेंगे H dash upon H equal to आपका दोस्तों माइनस वी अपॉन यू आपका होता है। माइनस वी आपने लिया दोस्तों, माइनस क्यों लिया आपने यहाँ पर देखिए यू, आप यू के कारण आपने माइनस लिया, क्योंकि जब भी आप वस्तु का रखते हैं दोस्तों तो आप कहाँ रखते हैं, आप बाईं ओर रखते हैं, तो इसीलिए आपने यहाँ पर माइनस लिया। अभी आपका डिपेंड कहाँ पर करेगा दोस्तों, यू तो आपका हो गया माइनस हो गया, वी पे डिपेंड करेगा, अर्थात वस्तु की जो प्रतिबिंब की दूरी है दोस्तों उससे आपका डिपेंड करेगा। मान लीजिए आपकी प्रतिबिंब की दूरी दोस्तों आपकी धनात्मक है तो आपका एम क्या होगा, ऋणात्मक होगा। यदि आपका वी यहाँ पर माइनस हो गया तो आपका माइनस माइनस प्लस होता है, तो आपका एम जो है धनात्मक हो जाएगा। तो इससे क्या फ़र्क पड़ेगा दोस्तों, यदि आपका देखिए आवर्धन का मान धनात्मक होता है तो इससे क्या फ़र्क पड़ेगा, धनात्मक होने का मतलब दोस्तों आपकी जो प्रतिबिंब बनेगा, प्रतिबिंब की ऊंचाई होगी क्या होगी दोस्तों, वो आपकी सुलटी होगी। क्योंकि जब आपका देखिए यहाँ पर H H dash upon H आपका पॉजिटिव होगा, इसका मतलब क्या है, एच आपका क्या है दोस्तों, एच डैश भी आपका क्या है, पॉजिटिव है। पॉजिटिव होने का मतलब आपका, क्योंकि आपका एच तो आपका हमेशा पॉजिटिव होगा, जो आपकी वस्तु की ऊंचाई है वो आपकी हमेशा पॉजिटिव होगी। क्यों? क्योंकि आप हमेशा ही दोस्तों वस्तु को कहाँ रखते हैं, ऊपर रखते हैं मुख्य अक्ष के। अभी डिपेंड करेगा आपका एच डैश पे, यदि आपका नीचे बनेगा तो माइनस होगा, ऊपर बनेगा तो आपका प्लस होगा। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, यदि आपका नीचे बनता है तो वास्तविक और उल्टा होता है, और ऊपर बनता है तो आपका आभासी और सुलटा होता है। तो यहाँ पर देखिए धनात्मक बनने का मतलब आपका दोस्तों क्या होगा, ये आपका आभासी और आपका सुलटा होगा, सीधा होगा। और ऋणात्मक बनने का मतलब दोस्तों आपका क्या होगा, आपका वास्तविक और उल्टा बनेगा। तो ये आपका प्रकृति तय होती है एक आवर्धन के माध्यम से। तो ये आपका उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों। अब हम यहाँ पर देखिए थोड़ा सा आपको क्लियर करने के लिए थोड़ा सा यहाँ पर आपको बता देते हैं कि, कि जो आपके यहाँ पर देखिए अवतल और उत्तल में आपके मुख्य फोकस क्या होता है, पी क्या होता है, सी क्या होता है। यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको एक इमेज दिखती है, ये आपकी वस्तु है, वस्तु को आपने अनंत पर रखा है, इन्फाइनाइट पे रखा है। तो यहाँ से देखिए दोस्तों जो भी आपकी रेज आएंगी, देखिए आपका दर्पण आपने लिया, पहली बार में आपका अवतल है तो अवतल का पी यहाँ पर मुख्य हो गया, ये आपका एक्स हो गया। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों जब ये टकराएंगी तो टकराने के बाद परावर्तक पृष्ठ से टकराने के बाद दोस्तों ये जो है तो आपकी एफ से होती हुई जाती है, एफ से गुजरती हैं। एफ क्या है दोस्तों, मुख्य फोकस है, तो एफ से गुजरती हैं सारी की सारी। देखिए तो ये आपके यहाँ पर देखिए एफ पर कट करेंगे तो इसका मतलब क्या होगा दोस्तों, आपके एफ पर क्या बनेगा, छोटा सा बहुत छोटा बिंदु के आकार का दोस्तों क्या बनेगा, प्रतिबिंब बनेगा। तो ये आपका यहाँ पर वस्तु पर प्रतिबिंब बनेगा, यही आपका दोस्तों एफ कहलाता है। और आपने यहाँ पर देखा सी क्या है दोस्तों, आपका वक्रता केंद्र है। यदि आप सी से लेके दोस्तों अभिलंब डालेंगे तो यहाँ पर आप परावर्तन के नियम से आप देखेंगे दोस्तों आई बराबर आपका क्या होता है, आर होता है, क्योंकि आपके सारे के सारे परावर्तन के नियम दोस्तों यहाँ पर आपके गोलीय दर्पणों में भी लगते हैं, उन्हीं के आधार पर आप इनको देखते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए वैसे आप उत्तल में देखेंगे तो उत्तल में क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर आपका ये आपका दर्पण हो गया, आपने पॉलिश कर दिया। अब यहाँ पर से जो भी आपकी रेज आएंगी वो दोस्तों यहाँ पर देखिए परावर्तित होकर कुछ यूँ जाती हैं दोस्तों कि आप इनको आप पीछे को मिलाएंगे, क्योंकि यहाँ आगे को तो आप नहीं मिला पाएंगे, अनंत की ओर चली जाएंगी। लेकिन यदि आपको इमेज को देखना है तो आपको क्या क्या आवश्यक है, उसके लिए प्रतिच्छेद करना आवश्यक है। तो यहाँ पर आप पीछे को बढ़ाएंगे तो आपका देख ये डॉटेड वाले दिख रहे हैं, ये आपके दोस्तों पीछे को बढ़ाए गए आभासी हैं, तो इनका पीछे को बढ़ाएंगे तो आपका एफ पे मिलते हुए प्रतीत होते हैं, या फिर आप कह सकते हैं दोस्तों ये आपके मुख्य जो आपका फोकस है उससे आती हुई ये किरणें प्रतीत होती हैं, जो भी आपकी परावर्तित किरणें हैं। आपने देखा यहाँ पर आई बराबर आर आपका यहाँ भी अप्लाई होगा। तो आपकी परावर्तित किरणें दोस्तों सारी की सारी रिफ्लेक्टेड रेज आपकी जो हैं वो आपकी एफ से आती हुई प्रतीत हो रही हैं। तो इसका मतलब आपका जो एफ होगा दोस्तों वो क्या होगा, ये आपका मुख्य फोकस कहलाएगा। और यहाँ पर आपकी दोस्तों एक आभासी प्रतिबिंब बनेगा जब आपने वस्तु को अनंत पर रखा है। और ये आपका कहाँ बनेगा दोस्तों, दाईं ओर बनेगा। और यहाँ पर आपने देखा बाईं ओर बना। जो आपका फोकस होता है दोस्तों अवतल में उसमें प्रतिच्छेद करती है और उत्तल में क्या होता है, उससे आती हुई प्रतीत होती है। तो ये रहा दोस्तों आपका टॉपिक जो आपने यहाँ पर देखा। उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं दोस्तों जो आपको बतानी है इनमें, आप हमारे साथ भी बने रहेंगे। ओके, thanks. जय हिंद, जय भारत।